Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे हम मुख्य सेविका भर्ती परीक्षा 2022 की। इसके संबंध में आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। अच्छी न्यूज़ क्या है कि आज आप देख सकते हैं अब अपने कोर्ट केस को, आपका जो कोर्ट केस लगा हुआ था जुलाई यानी दो जुलाई को कोर्ट ओपन हुआ और आपके जो है जो केस पेंडिंग में था उसकी डेट नहीं लगी हुई थी फाइनल, उसकी भी डेट आ चुकी है। ठीक है, तो डेट आ जाने की वजह से आप लोग के जो है अब सुनवाई जल्द ही हो जाएगी और स्टे की जहाँ तक बात है, स्टे भी जल्द ही हट जाएगी की पूरी उम्मीद है। इस जुलाई में आपके जो है जुलाई में अगर बात करें कि कोर्ट केस कब हटने की उम्मीद है, तो अभी आपका जो कोर्ट केस लगा हुआ है वो चार जुलाई को है, चार सात दो हज़ार चौबीस को। ठीक है, ये अभी शाम को अपडेट हुआ है, आप भी जाके देख सकते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर भी मेंशन कर दिया गया है। तो आपकी जो है सुनवाई होगी फाइनल रूप से उसी दिन पूरा कंप्लीट हो जाएगा कि नहीं, उसी दिन स्टे हट जाएगा कि नहीं, ये तो कहना अभी मुश्किल है कि फ़र्स्ट ईयरिंग है आपकी, मतलब अभी जुलाई में जब आपकी ग्रीष्मकालीन जो छुट्टियाँ चली उसके बाद से, तो ऐसा नहीं है कि बस चार को ही कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि जो डेट लगी तो है ज़रूर, लेकिन ये बहुत पीछे है नंबर आपके कोर्ट केस का जो लगा हुआ है। तो देखिए सुनवाई हो पाती है कि नहीं, वैसे मुझे लगता है कि हो भी सकती है और नहीं भी। अगर नहीं हुई बाई चांस तो फिर दोबारा भी जो भी डेट आएगी आपका अगस्त में बात करें तो अगस्त तक आपके डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन के लिए जो है कट ऑफ जो है जारी कर दी जाएगी अगस्त के पहले सप्ताह तक। जिस तरीके से चीज़ें हैं, क्योंकि आप सोचिए कि अभी आ, मतलब कोर्ट खुला ही और तुरंत ही आप लोग के जो है डेट भी मेंशन हो गए, और इसमें सभी लोगों का प्रयास भी सराहनीय है, ऐसे ही इतने आसानी से हुआ नहीं है। बाकी आप लोग को पता ही है कि सभी लोग मिल के इसमें आगे बढ़ रहे हैं, काफ़ी लोग हैं जो कि कर रहे हैं प्रयास। तो जो कि चार को है आपकी सुनवाई, जितने लोग भी प्रयागराज के आसपास हैं अगर वो पहुंच सकें तो ज़रूर पहुँचें। बाकी लोग जो आयोग जाने की अपील हो रही है वो भी करें। सभी कई लोग हैं जो कि ग्रुप के माध्यम से और हर माध्यम से इस वैकेंसी को क्लियर कराने में लगी हुई हैं, तो आप सभी लोग उनका समर्थन करें ताकि इस जो स्टे लगा हुआ है उसमें जो है कुछ अच्छा देखने को मिले रिजल्ट कि स्टे जो है वो हट गया है। ठीक है, तो ये तो रही बात आपके स्टे की। इसमें और भी आपको बातें बतानी है। क्या वैकेंसी लेट हो रही है तो उस पर कट ऑफ पे असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? ज़रूर पड़ेगा। कट ऑफ आपकी, जैसे मैंने भी बताया था आपको शुरू में, जो कट ऑफ आप देखेंगे उसमें कुछ कमी आपको देखने को ज़रूर मिलेगी। इसके कई रीज़न हैं, कुछ ऐसे भी रीज़न हैं कि जो अभी एक दो वैकेंसीज क्लियर हो रही हैं उसमें भी कुछ अभ्यर्थी हैं जो कि जिनका हो चुका है तो वो उसमें नहीं जाएंगी, क्योंकि एक ऑफिशियल जिनको जॉब मिलती है क्लर्कियल लेवल पे टाइम फिक्स होता है उनका और उनके मतलब होम के अनुसार मिल जाता है, तो वो लोग वहाँ पे नहीं जाते। और वैसे भी मुख्य सेविका परीक्षा में ज़्यादा कुल टोटल पैंतीस हज़ार लोग हैं ही, ठीक है? पैंतीस हज़ार लोग हैं, पेपर जिन्होंने दिया है, उसमें से भी कैटेगरी वाइज डिवाइड करेंगे और बाकी ओएमआर की गड़बड़ी, बाकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लोग छटेंगे क्योंकि बहुत लोग इसमें जैसे ग्रेजुएशन नहीं किए हैं, डायरेक्ट जैसे कि जो सीडीपी वाले आपने मांगा था कि बाल विकास से अगर किसी ने ग्रेजुएशन किया तो वो भी फॉर्म भर सकता है, तो योग्यता को लेकर भी विवाद है अभी। अभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लोग बाहर होंगे। बीएड बीएड जो लोग करते हैं ना तो उसमें भी ये सब्जेक्ट होता है, तो कुछ लोग उसके बेस पे भी फॉर्म भरे हैं। कुछ लोग मान लो पीजी किए हैं, मतलब डायरेक्ट पोस्ट ग्रेजुएशन में उनका वो सब्जेक्ट रहा है तो उन्होंने भी फॉर्म भरा है। तो ऐसे भी कुछ अभ्यर्थी होंगी अभी इसमें से जो कि बाहर हो सकती हैं। तो इन सब का काफ़ी कट ऑफ पे आपके असर पड़ेगा। और बाकी मैंने बता ही दी है कि सुनवाई कब होगी, इसके बारे में आपको जानकारी दे दी है। अगर आप भी देखना चाहें तो इलाहाबाद हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं। कट ऑफ क्या रह सकती है अब देखिए, कट ऑफ आपकी बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी क्योंकि आपका पहले डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन की हम बात करें, अगर आपके डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन में जो कट ऑफ आएगी, जब हम जो जो हम जनरल का बता रहे हैं तो सबसे उससे आप कम ही सबका समझेंगे। देखिएगा जनरल की कट ऑफ जो डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन के लिए आएगी पचपन तक आ सकती है, ओबीसी की यहीं पे पचास तक आएगी और एससी की जो है आपको जो है पैंतालीस और एसटी की जो होगी इसमें चालीस तक आएगी। ईडब्ल्यूएस की भी जो है लगभग ओबीसी के ही बराबर होती है, तो पचपन इक्यावन नंबर कट ऑफ। ये सभी जो मैं आपको कट ऑफ बता रही हूँ ये डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन के लिए कट ऑफ है, ठीक है। अब कम का मतलब इतना भी नहीं कि एकदम कम हो जाएगा, क्योंकि जितने पद हैं उतना तो फॉर्म भर, मतलब उतने लोग को ही तो होना ही है सिलेक्शन, ठीक है। अब यहाँ पर जो मैंने ये लिखा है कि संविदा कर्मी को नियमित करने की मांग, आपने न्यूज़पेपर्स पढ़ा होगा, हर जगह पर जितने भी डिपार्टमेंट है, महिला कल्याण विभाग हो चाहे और भी विभाग हो, अभी न्यूज़पेपर में भी आया था, लोगों ने धरना दिया था लखनऊ में इसी को लेकर कि उनको भी नियमित किया जाए, यानी जो संविदा कर्मी है उनको रेगुलर किया जाए, उनको भी परमानेंट कर दिया जाए। तो जो संविदा कर्मी ही तो हैं हम लोग के अगेंस्ट, जो आपकी ये वैकेंसीज है उसके अगेंस्ट बैठे हैं, तो उन लोगों के को भी कुछ फाइनल अगर कर देती है गवर्नमेंट, क्योंकि उनको उनको आपसे प्रॉब्लम नहीं है, उनको प्रॉब्लम सिर्फ अपने काम से है कि भाई इतने दिन से वो जॉब कर रहे हैं, कोई भी होगा उनकी जगह तो वो ज़रूर सोचेगा कि उनका परमानेंट हो जाए। तो बाकी उनके लिए कुछ फाइनल डिसीजन विभाग से मिल गया या सरकार की तरफ से, तो आपका खुद ही रास्ता क्लियर हो जाएगा और जो स्टे लगा है वो आराम से हट जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, यही आपको न्यूज़ इंपॉर्टेंट देनी थी कि जो है आपका अब जो है कोर्ट केस लग चुका है चार को, चार जुलाई को, ठीक है। तो आज दो है आपका, मतलब नेक्स्ट डे आपका नेक्स्ट डे को छोड़ के आपकी जो है सुनवाई होगी। हमारी तो पूरी उम्मीद है और विशेष भी है कि उसी दिन आपके जो है स्टे हट जाए और पूरी सुनवाई हो जाए, ठीक है? ताकि जो लोग इतने दिन से इंतज़ार करें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फाइनल रिजल्ट का तो वो आ जाए। वैसे आयोग ने जो लिस्ट जारी की थी, आपको पता है कि नवंबर से दिसंबर के बीच में इन्होंने रिजल्ट कहा है देने को। तो जिस हिसाब से वो कैलेंडर आया था, उस हिसाब से तो बाकी चीज़ें चल रही हैं वैसे ही, क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि फॉरेस्ट गार्ड का भी रिजल्ट फाइनल आया, फिर उधर सांख्यिकी अधिकारी वालों का फाइनल रिजल्ट आया है। तो जिस तरीके से उन्होंने लिखा था, उस तरीके से काम कर रहे हैं। अगर ऐसा ही रहा तो कम से कम एक महीने तो वेरिफिकेशन में लग ही जाने हैं, ठीक है? तो मान के चलिए अगर ये जुलाई में डेट लग रही है आपकी, अगर इधर फाइनल हुआ तो अगस्त में, अगस्त के जो है पहले सप्ताह तक वेरिफिकेशन के लिए रिजल्ट आउट हो जाएगा, तो सितंबर तक में आपके जो है वेरिफिकेशन हो जाएंगे और रिजल्ट आपका नवंबर में ही देखने को मिलेगा, ठीक है? तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग को जो है दिवाली पर अच्छे जो है न्यूज़ मिले। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को है दिवाली, उससे पहले आप लोग को हो सकता है गुड न्यूज़ अच्छी मिल जाए कि आपकी जॉब जो है आपके हाथ में हो, ठीक है? तो उसमें आपको यही सारी सूचना देनी थी और इसी वजह से मैंने इसको आप लोगों ने एक बार कई बार पूछा कि इसके लिए भी आपको बताया जाए, इसलिए आपको ये चीज़ें बता दी गई हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर आपसे जल्द मिलेंगे नई टॉपिक के साथ। अगर आपको इस वैकेंसी से संबंधित कोई भी समस्या हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं, आपको बताया जाएगा। और कोई ऑफिशियल नोटिस या कोई भी चीज़ आएगी आयोग की तरफ से कुछ भी, तो आपको जो है जो टेलीग्राम चैनल मेरा है वहाँ पर आपको शेयर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे जल्द फिर मिलेंगे। जय हिंद।